हेलो दोस्तों, मेरा नाम करण है और आप देख रहे हैं ElectricWorldVehicles। दोस्तों, जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो पे बताया था कि ola electric scooter का फुल वॉक राउंड रिव्यू लेकर आऊँगा, जो कि मैं आपके लिए ही यह वीडियो लेकर आया हूँ। और बेशक यह स्कूटर का आप फ्रंट व्यू देख सकते हैं, जो कि ब्लैक कलर पे है ola electric scooter का। और ये जो वीडियो है एक मेरे सब्सक्राइबर द्वारा ही शेयर किया गया है मेरे को, तब ये वीडियो पॉसिबल हो पाया है आपके लिए। और ये आप फुटरेस्ट देख सकते हैं, लेग रूम तो काफ़ी बेटर मिलता है, प्लस इसकी जो सीट है वो भी काफ़ी चौड़ी वगैरह दी गई है। दोस्तों, ola electric scooter जो फ्रंट व्हील है वो कुछ इस तरह दिया गया है और फ्रंट व्यू कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगा। प्लस इसका जो बैक प्रोफाइल है वो कुछ इस प्रकार देखने को मिलेगा। यहाँ पास आपको देखने को मिलेगा जो चार्जिंग पोर्ट है उसको आप थोड़ा सा प्रेस करना होगा तो वो ओपन हो जाता है। इसके बाद एक कैप लगा हुआ है जिसके कारण इसमें पानी वगैरह ना जाए और बैटरी वगैरह शॉर्ट ना हो, इस वजह से इसमें एक कैप दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी यूज़ की गई है। और यहाँ body fitted turn indicator lights और टेल लैम्प मिल जाती है। दोस्तों, इसमें आप देख पाओगे जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है वो काफ़ी बड़ा दिया गया है और फुल्ली टच स्क्रीन मिल जाता है। और इसके साथ है स्विच वगैरह दिए गए हैं जो आप देख पाओगे, टर्न इंडिकेटर लाइट वगैरह की स्विच दिया गया है और हेड लैम्प की स्विच वगैरह दी गई है। प्लस इसके साथ hyper mode भी इस पर मिल जाता है। इसके साथ पावर की वगैरह मिल जाती है राइट साइड पे। और म्यूज़िक के सिस्टम आप जब इस पे ऑन करते हो उसकी भी की वगैरह मिलेगी। यहाँ पास आपको देखने को मिलेगा डुअल स्पीकर और यूएसबी पोर्ट। इसके साथ आप जब इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे आओगे तो पार्किंग मोड आप जब सेलेक्ट करते हो तो कुछ आपको इस तरह देखने को मिलेगा। और ये बूट स्पेस बहुत ही ज़्यादा थर्टी लीटर का, जैसी कंपनी ही बताती है कि थर्टी लीटर की बूट स्पेस मिलता है, तो आप देख पाओगे इसमें काफ़ी ज़्यादा आप लगेज कैरी कर सकते हो। जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आप देख रहे हो यानी कि स्क्रीन देख रहे हो, पूरा टैबलेट की तरह आपको लगता है। और एक जैसे प्रीमियम कार पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है वैसे ही इसे ola electric scooter में प्रोवाइड किया गया है। प्लस इसके साथ बहुत सारी सेटिंग मिल जाती हैं, जैसे कि ब्राइटनेस तेज़ करना, म्यूजिक सिस्टम ऑन करना, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वगैरह, और इसमें कितनी स्पीड वगैरह है ये भी आप इजीली तरीके से देख पाओगे इस स्क्रीन पे।
और फुल्ली टच स्क्रीन है, लैग वगैरह नहीं होता। जैसे मेरे दोस्त ने यूज़ किया है सब्सक्राइबर, वो उसने बताया कि इसमें लैग वगैरह नहीं होता। अब इस स्कूटर का जो टेस्ट राइडिंग रहा है, एक्सपीरियंस वो काफ़ी बेटर रहा है। और इस स्कूटर का क्या ही कहना, क्योंकि इस स्कूटर का मुकाबला अभी तक कोई भी स्कूटर नहीं कर पाएगी। और सस्पेंशन की बात की जाए, जैसे कि आप सड़क देख सकते हैं, जो रास्ता है वो थोड़ी उबड़ खाबड़ है। सस्पेंशन के बारे में यदि बात की जाए तो जुपिटर जो टीवीएस का स्कूटर आता है उससे बेटर आपको नहीं मिलता, यानी कि उसी यदि आपने टीवीएस का स्कूटर चलाया होगा तो उससे थोड़ा लो क्वालिटी का इसमें सस्पेंशन दिए हुए हैं, यानी कि आप यदि सिटी पिच राइड करते हो इस स्कूटर को तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली, बट सस्पेंशन एवरेज है। और यदि आप इस स्कूटर पे स्पोर्ट मोड या hyper mode सेलेक्ट करते हो तो बहुत ही ज़्यादा इसकी स्पीड मिल जाती है। अभी तक कोई भी स्कूटर ऐसा नहीं आया मार्केट पे। और इसके साथ इस स्कूटर पे बेसिकली आप देख सकते हो जो टॉर्क है वो भी काफ़ी ज़्यादा मिलता है, यानी थोड़ा एक्सीलेटर आप देखते हो तो स्पीड के मामले में तो काफ़ी अच्छा है। दोस्तों यह जो स्कूटर है वो हमारे सब्सक्राइबर के लिए काफ़ी बेटर टेस्ट राइडिंग रहा है और उन्होंने बताया है कि इसके साथ स्कूटर के साथ दो घंटे के करीब उन्होंने टाइम दिया है इस स्कूटर को, और उस टाइम यह स्कूटर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा था और बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी बेटर है। उसमें जो फिनिशिंग दिए गए है, यानी कि किसी तरह से आपको नहीं मिलेगा कि कहीं ख़राब स्कूटर बना है, और जॉइंटिंग वगैरह भी काफ़ी प्रॉपर दिया गया है। दोस्तों जो इस स्कूटर को टेस्ट राइड किया है उन्होंने बात शेयर की है कि इसका जो लेग रूम है वो काफ़ी बड़ा है, तो पैर रखने में किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इसके साथ जो इसकी सीट है वो काफ़ी कंफर्टेबल है। यदि आप बैठते हैं इस स्कूटर में तो आपको ऐसे फील नहीं होने वाला कि एक लोकल स्कूटर या फिर कोई हल्के स्कूटर पे बैठे हैं। और पिलियन के लिए भी काफ़ी ज़्यादा स्पेस मिल जाता है। ग्रैब रेल मिलती है पीछे की ओर, वो काफ़ी बेटर मिल जाती है पिलियन के लिए। तो ये थोड़ा एक्सपीरियंस उन्होंने मेरे साथ शेयर किया था। और इस स्कूटर में बेसिकली आपको दिन के टाइम भी जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, डिस्प्ले है, उसमें स्पीड प्रॉपर पता चलने वाली है, क्योंकि आप उसमें जो ब्राइटनेस है वो बढ़ा घटा सकते हो अपने अनुसार। और इस स्कूटर में दोस्तों जब आप ब्रेक प्रेस करते हो तो इसकी जो मोटर है उसमें जो पावर देती है वो कट हो जाती है, यानी कि ऑटो कट हो जाती है। तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन दिया गया है और बैटरी की लाइफ बढ़ाने के लिए ऐसा इसमें जो प्रोग्रामिंग की गई है इस स्कूटर को, तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन मिलता है इसमें।
और ओ आर बी एम भी काफ़ी अच्छे इसमें दिए गए हैं, यानी कि ज़्यादा हैवी नहीं दिए गए और ज़्यादा लो भी नहीं दिए गए, यानी कि मीडियम में इसके ओ आर बी एम भी दिए गए हैं। और दोस्तों इसमें ख़ास बात यह है कि आप जब रिवर्स ले जाते हो इस स्कूटर को तो आपको जो एक्सीलेटर है वो रिवर्स में रोटेट कराना होता है। तो इसकी भी मैं जल्द एक वीडियो ला दूंगा इस चैनल में। तो दोस्तों इस चैनल पे आप यदि पहली बार विजिट कर रहे हो और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस तरह की मैं वीडियो आपके लिए और लाता रहूँगा इस चैनल के माध्यम से। तो दोस्तों यदि आपने मेरे को अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो कर सकते हैं, जो कि ElectricWorldVehicles के नाम से है। और इसी तरह की वीडियो को और देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.